सक्ति जिले में बड़ा हाथसा हुआ है जहां बूधवार सुभा बच्चों से भरी स्कुल की मीनी बस अनियंतित होकर सुन नदी में जागिरी मीनी बस में 15 बच्चे सवार थे वही हाथसे की वक्त नदी में नहा रहे ग्रामिनों ने तुरंत दोड़कर बस की अंदर से सही बच्चों को सुरक्षित बाहर निकाला बतादे बस पुरी तरह से पानी में डूब गई है गनिमत रही कि कोई जनहानी नहीं हुई पतादे कि हसो थाना शेत्र के पिसाओद में 15 बच्चों को स्कूल लेकर मीनी बस जा रही थी तभी सोन नदी के डेम पर रोड सक्री होने के कारण अनियतित हो गई और ड्राइवर मीनी बस को संभाल नहीं पाया और बस नदी में जागिरी